Rohit Sharma and Jay Shah upcoming ICC events को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिए। यस गाइस, कुछ ही टाइम पहले इंडिया फाइनली एक आईसीसी इवेंट जीत लिए थे, टी ट्वेंटी worldcup, एंड उसके बाद से अब और भी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस बढ़ गया कि हम लोग और आईसीसी इवेंट्स जीतेंगे। वेल, इसी चीज के बारे में बात करते हुए Jay Shah एक इवेंट के दौरान बोले, जैसा कि मैंने राजकोट में कहा था कि Rohit Sharma बारबेडोस में इंडियन फ्लैग को हॉइस्ट करेंगे, वैसे ही अगर हम लोग के पास 1.4 बिलियन पीपल का ब्लेसिंग्स होगा तो हम लोग ये सेम चीज upcoming champions trophy, WTC final and women's T twenty worldcup में भी कर सकते हैं। एंड दूसरे तरफ Rohit Sharma यही सेम इवेंट में बात कर रहे थे अबाउट विनिंग टूर्नामेंट्स, तो उन्होंने कहा कि देयर इज अ रीजन कि मैं पांच आईपीएल ट्रॉफीज जीता हुआ हूं और मैं रुकने नहीं वाला हूं, क्योंकि once you get the taste of winning games, winning cups, तो आपको रुकने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। हम लोग एज अ टीम पुश करते रहेंगे and we will keep striving for new things in future. So यह काफी बड़ा स्टेटमेंट्स आया उन दोनों की तरफ से and we can't wait for upcoming ICC events.